इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे रिंग सर्कल स्केटिंग एक्सरसाइज। जैसा कि हम लोगों ने पिछले वीडियो में जाना कि किस प्रकार स्नेक रोलर स्केटिंग की जाती है, और इस वीडियो में भी हम लोग स्नेक रोलर स्केटिंग के साथ ही इस वीडियो की शुरुआत कर रहे हैं। इस एक्सरसाइज के तुरंत बाद हम लोग ring circle roller skating exercise करने वाले हैं। आप लोगों से अनुरोध है कि कृपया हमारे वीडियो को ध्यान से देखें और खुद भी सीखें और अपने बच्चों को भी सिखलाएं। हम लोग कोशिश करते हैं कि अच्छी से अच्छी तरह आप लोगों को स्केटिंग के बारे जानकारी दी जाए कि किस प्रकार रोलर स्केटिंग किया जाता है। तो मुझे आशा है कि आप लोगों को हमारी वीडियो समझ में आती होगी और आप लोग इस वीडियो को देखकर काफ़ी आनंद भी लेते होंगे। इसके बाद हम लोग रिंग सर्कल एक्सरसाइज करेंगे। पहले सीधे खड़े हो जाएंगे और पैर को भी की तरह आकृति देंगे, कुछ इसी तरह। और हम लोग पहले बाएं की तरफ इसी प्रकार घूमेंगे और बाएं तरफ घूमने के बाद हम लोग फिर दाहिनी ओर घूमेंगे। लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों तरफ हम लोग घूमेंगे। देखिए किस प्रकार दाहिनी ओर घूमा जा रहा है। और उसके बाद हम लोग जो है बीच में एक डब्बा रखेंगे और इस बार हम लोगों ने डब्बा का इस्तेमाल नहीं किया, हम लोगों ने कोन का इस्तेमाल किया है जो कि स्पोर्ट्स की दुकान में मिल जाती है। और हम लोग ठीक लेफ्ट साइड इसका राउंड करना स्टार्ट कर दिया है। और इसके तुरंत बाद हम लोग फिर दाहिनी ओर घूमेंगे। इससे फ़ायदा ये होता है कि हम लोगों को रिंग एक्सरसाइज जो है करने में काफ़ी मदद मिलेगी। ये गोल गोल घूमने के लिए यह पहला पड़ाव है जो कि हम लोगों को पार करना होगा। उसके बाद ही हम लोग रिंग एक्सरसाइज जो कि स्केटिंग जूते के द्वारा किया जाता है वो काफ़ी बढ़िया हमारे द्वारा हो सकती है या आपके द्वारा हो सकती है। अब हम लोग रिंग को बड़े करने वाले हैं और ये दूसरी रंग की कोन के सहारे और रिंग को बड़ा किया जा रहा है जो कि उसके चारों ओर रखा जाएगा। और इस प्रकार हमारा एक रिंग बनकर तैयार हो चुका है। और देखते हैं इसमें स्केटिंग करते हुए किस प्रकार लगती है। तो ये हमारा रिंग एक्सरसाइज है जो कि अभी हम लोग देख रहे हैं, जो कि हमारा आज का मुख्य एक्सरसाइज है, जो कि पैर आगे की तरफ सीधा रखना होता है, पीछे के पैर से उसे धीरे-धीरे धकेलना होता है। इस एक्सरसाइज को अगर हम लोग स्पीड में करेंगे तो काफ़ी अच्छी लगेगी। और इस एक्सरसाइज को पहले बाएं की तरफ किया गया, अब इसे दाहिनी ओर किया जा रहा है। इस एक्सरसाइज का मुख्य फ़ायदा ये है कि हम लोग कभी भी स्पीड में दौड़ते हैं तो ये एक्सरसाइज जो है हम लोगों को एकदम सीधे वापस मुड़ने में काफ़ी मदद करती है और दिखने में भी काफ़ी अच्छी लगती है ये एक्सरसाइज।
इस एक्सरसाइज के बाद अब हम लोग जो है वो है कॉफ़ी के ग्लास के साथ में इसी एक्सरसाइज को करना चाहेंगे और देखना चाहेंगे कि कॉफ़ी के ग्लास के साथ में किस प्रकार एक्सरसाइज नज़र आता है। इस एक्सरसाइज को हम लोगों ने तीन वर्गों में बांटा है, जो कि आप अभी देखिएगा। पहला है दो ग्लास का एक्सरसाइज, दूसरा है तीन ग्लास का एक्सरसाइज और तीसरा है चार ग्लास का एक्सरसाइज। और हम लोगों ने दो ग्लास का एक्सरसाइज शुरू कर दिया है। इसमें करना ये होता है कि हम लोगों को आगे का पैर सीधा रखकर पीछे के पैर को धकेलना होता है और दूसरे ग्लास तक पहुंचाना होता है। इस एक्सरसाइज को हम लोग दोनों तरफ से करेंगे। पहले हम लोग दाहिने पैर को आगे की तरफ रखे हुए हैं, उसके बाद हम लोग बाएं पैर को आगे की तरफ रखेंगे और दाहिने पैर से उसे धकेलेंगे। ये देखिए, तो इस प्रकार हम लोग दोनों साइड से ये एक्सरसाइज करेंगे। ये दो ग्लास का एक्सरसाइज है जिसमें कि अभी बाएं पैर को आगे रखा जा रहा है और दाहिने पैर से धीरे धीरे धकेला जा रहा है। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि तीन ग्लास पर जो एक्सरसाइज होगा वो किस प्रकार होगा। तो ये हमारा तीन ग्लास का एक्सरसाइज स्टार्ट हो गया, जो कि तीनों गल, तीन ग्लास में एक साथ में पैर को ले जाना होता है। इस एक्सरसाइज में हम लोग तीन ग्लास आगे की ओर बढ़ते हैं और दो ग्लास में ही फिर वापस मुड़ करके फिर एक ग्लास बढ़ा करके उसे फिर तीन ग्लास में फिर मोड़ते हैं। इस वीडियो को ध्यान से देखिए कि आप लोग किस प्रकार तीन ग्लास आगे की ओर बढ़िएगा, उसके बाद दो ग्लास पीछे की ओर मुड़ने के बाद में फिर एक ग्लास आगे बढ़ा करके तीसरा ग्लास में मुड़ा जाता है। इसके बाद हम लोग अब दूसरे पैर से एक्सरसाइज करेंगे। अब हम लोग दाहिना पैर आगे की ओर रखेंगे और बायां पैर से उसे धकेलेंगे और इस प्रकार हम लोग तीन ग्लास वाला एक्सरसाइज कर रहे हैं। इसके तुरंत बाद हम लोग चार ग्लास का एक्सरसाइज भी करने वाले हैं। और एक बात बतला देना चाहता हूं कि इस वीडियो के बाद में हम लोग अगला जो वीडियो बनाने वाले हैं उसका नाम है लेमन क्रॉस लेमन एक्सरसाइज, जो कि देखने में काफ़ी अच्छी लगेगी, उसे देखना ना भूलें। अब हम लोग इसी एक्सरसाइज को चार ग्लास पर करने वाले हैं। तो देखिए इस वीडियो पर कि चार ग्लास तक इस एक्सरसाइज को ले जाया जा रहा है। चार ग्लास में आगे की ओर बढ़कर हम लोग दो ग्लास पर ही वापस मुड़ रहे हैं और आगे की ओर चार ग्लास में हम लोग वापस बढ़ रहे हैं। और इस, इस एक्सरसाइज को हम लोग दोनों तरफ से करने वाले हैं। आप लोगों की जानकारी के लिए ये बतला दूं कि जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं या स्केटिंग सीखना चाहते हैं वो लोग हमारा फर्स्ट पार्ट से लेकर के अभी तक का पार्ट ज़रूर देखें। और हम लोग भविष्य में भी इससे अच्छी से अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे और आप लोगों को वीडियो सीखने में किसी प्रकार की परेशानी न हो, इसलिए हम लोग अच्छे से अच्छी तरह हम लोग वीडियो बनाएंगे और आप लोगों को सिखाने का भी प्रयत्न रहेगा।
स्केटिंग हर उम्र वर्ग के लोग कर सकते हैं। तीन साल से लेकर के जितने भी उम्र के लोग हैं जो स्केटिंग करना चाहते हैं वो आराम से रोलर स्केटिंग कर सकते हैं। केवल रोलर स्केटिंग करते समय मन में ये डर नहीं होना चाहिए कि हम लोग गिरने वाले हैं या गिर जाएंगे, तो ये डर नहीं रहेगा तो रोलर स्केटिंग आप आराम से सीख सकते हैं। हम लोगों के साथ में जो बच्चा रोलर स्केटिंग करता है उसकी उम्र मात्र तीन वर्ष है। उसने हमारा पहला वीडियो बनाया पार्ट वन, जिसमें कि वो रोलर स्केटिंग सिखलाते हुए नज़र आ रहा है और वो अभी बिल्कुल आपके सामने नज़र आ रहा है और आप लोगों को thank you, शुक्रिया कहने वाला है। तो आप लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।